जय हिन जोहार आप सभी को आप सबों का स्वागत है फिर से हमारे यूट्यूग चैनल में और आज मैं बात करूँगा Excel में एक नए टोपिक का जिसमें आज मैं आप सभी को बताऊंगा आप लोग Excel में कैसे किसी भी संख्या को कैसे आप लोग जोड़िएगा यानि कि Excel फंक् और यहां पर क्या टाइब करेंगे रण डालोग बोक्स जब ओपन होगा तो Excel हम लोग यहां पर टाइब कर लेते हैं अच्छे से स्पैलिंग को लिखेगा इ-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e-e है तो हम लोग इसको क्या गरेंगे close करके हटा लेंगे देखिए हम लोग का seat open हो गया एक्सेल गात हम लोग देखिए side में देखिए यहां पर नीचे आईएगे सबसे यहां पर क्या करना side में अब हम लोग क्या गरते हैं तो असा plus का icon यानि कि मैंने आपको बताया कि किसी भी संख्या को जोडने के लिए या तो प्रस्नली से लेडरेस्ट के मादन से भी जोड़ा जा सकता है और नहीं तो हम लोग क्या गरेंगे देखिए यहां पर इंसर्ट में हम लोग जा गरगे क्या कि वरड़ाट से किस तरह का select कर लिए जो आपको अच्छा लगेगा और select करने के बाद हम लोग यहां से क्या गरेंगे एक topic बना लेंगे तो क्या यूज हम लोग करने वाले हैं sum यानि कि गुना करने को excel में product बोला जाता है जोडने को क्या बोलते है sum हम लोग यहां पर क्या लिखेंगे use of sum देखिए sum आप लोग क्या गरिएगा इस तरह से use of sum यहां पर क्या करना है हम लोग को लिख लेना है इसको थोड़ा से यहां पर left side कर लिजेगा न हलका से इसको आप लोग क्या गर सकते हैं थोड़ा सा इसको बड़ा भी कर सकते हैं लेकिन पहले यहां पर क्या गरिएगा फेल करिए पिछे इस तरह के देखे, पार्मेट पर जाने के बाद देखें के यहां पर इसका पर बना देते हैं, सेप भी नीचे देखें, आउड लाइन मिलेगा, सेप का हुड़ा से इस तरह से मोटा कर लिजिएगा और इसको हम लोग क्या गरते हैं ना रेखें, यहां पर क्या लिखतेए में लिखते हैं ओधि दूसरे में फिर हम लोग यहां पर क्या गरें पहले हैं इसको डूबल करने कि लीज़ेगा थोड़ा-सा डबल कुलिक करेंगे दोनों को छोटा ब्रह चाहिए इससे खीच दीज़गा तो पांच हो गया और लोग क्या करते हैं लगबख 6 संख्या को हम लोग क्या करते हैं सम करते हैं यानि 6 संख्याओं को जोड़ते हैं देखिए यहां पर भी डबल क्लिक करिएगा यहां पर भी डबल क्लिक यहां पर भी डबल क्लिक और फिर यहां पर भी क्या करेंगे देखिए इस सेल में चले आईएग इसको बोल्ट भी कर लेंगे, बोल्ट करने के बाद हम लोग क्या गरते हैं, अब यहाँ पर देखें, जितना भी सेल उसमें हमको data entry करना है, यानि कोई भी संख्या हम लोग लिख लेंगे, तो उसके लिए क्या गरते हैं, जैसे इस तरह से 48 हो गया, उसी तरह से हम लोग क्या करना है, अपना practice के लिख लेना है, यह नहीं कि आपके पास कोई संख्या हैं होगी तभी, काईगी कि किसी भी संख्या को जोड़ के देखना है, कि मेरा जो एडिसन है, वो सही सलामत हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मैंने आपको बता भी दिया है, हम लोग क्या यूच करना है संख्या को कैसे जोड़ेंगे, तो जोडने के लिए या तो गुना करने के लिए किसी भी तरह का चीज होगा, तो पहले हम लोग के पास डाटा होना चाहिए, और मैंने आपको बताया भी कि जितना सेल में आपको नंबर लिखना है, उसको पहले क्या गरेंगे, बोर्डर आ पर यहां पर 50, अफिर हम लोग के कितना हो गया, 54, अब हम लोग क्या गरते हैं यहां पर देखें, जोडना है जिसे यहां सेले के यहां तक संख्या को जोडना है, यानि कि सभी को, जिसे 48, इतना सेले के इतना तक सब को हम को जोड के कितना आएगा, तो सबसे पहले हम जाना पड़ता है, तो क्या लगाते हैं हम लोग पहले ब्राबर लगाते हैं, इस तरह से पहले equal to डाल लेंगे न, उसके बाद हम लोग क्या गर सकते हैं न, देखें यहाँ पर, इसका 48 का अब इतना करने के बाद क्या गरिएगा, एक तरीका तो एह हुआ, सिंपल में जिससे अगर जोड़ना अगर होगा, तो इंटर गरिएगा, देखें 346, अब क्या गरेंगे, अब इस सभी को जोड़ने का आउ सकता नहीं है, आप एक जिससे निकल गया, छोटा पलस में करेंगे, चुकि हमको और जल्दी करना है, हम लोग सम का यूज करते हैं, यानि एकसेल फंक्सन का जैसे अगर यूज करेंगे, तो और जल्दी हम लोग किसी संख्या को क्या कर सकते हैं, जोड सकते हैं, गुना कर सकते हैं, भाग कर सकते हैं, तो हम लोग क्या गरेंगे, कि यहां पे यह जो संख्या दिया हुआ है, सबको हम लोग क्या गरते हैं ना, सम का यूज करके हम लोग निकालेंगे, फिर तर नयास एक बार जोडते हैं, एक बार तो आपको मैंने सिंपल जोडने के लिए आपको बता दिया है, लेकिन अब बार हम लोग क्या गरेंगे, देख अब क्या करेंगे सम का इस्तमाल करेंगे हम लोग फिर वही प्रोसेस एक्वल टू सम लिख लिजेगा स्पेस कहीं नहीं देना है सिप्ट के साथ कीबोर्ड से ब्रैकेट लिजेगा और पूरे को 48 से लेकरके 57 तक को क्या करना है अबको सेलेक्ट करना है तो अटोमेटिक A6 और फिर यहां पर देखे सेमिकलोन यहां पर डला गया है और F6 बस इतना करने कबद ब्रैकेट क्लोज करके इंटर कर दीजेगा फिर यहां से क्या करेंगे पकड़ के सबको ऐसे ड्रैक कर लिजेगा देखे सेम आपका उतना ही आया है ना सबको जैसे हम लोग जोड़े तो देखे यहां से लगे यहां ते कितना 340, 293 पूरा इसी तरह से आएगा तो इस तरीका से हम लोग क्या गर सकते हैं equal to देखे हम पर equal to sum और उसके बाद क्या किये हैं a6 ने करके हम लोग कहां तक f6 तक हम लोग क्या किये जोड़के निकाल दिया यह हम लोग का तरीका होगए जिसके माद क्या करêmगे जल्दी निकाल सकते हैं अप पूरे यहां पर क्या करिएगा सबको select कर येग और यहां से paragraph से क्या करेगए सबको बीच-Beech में कर देंगे यह तो हो गया विच में जितना जो data in Trick एए इसको हम ली कि बीच में कर लीने और उसके बार इसको सेलेक्ट कर या heading नंबर नंबर टू को यहाँ देख pasta में ये color कर लीजे, इस तरह से कोई पिला color कर लीजे, अच्छा लगेगा, इस तरह का हो गया ना, तो इस तरह से हम लोग्या करेंगे, में सम का इस्तमाल करके आसानी से निकाल सकते हैं, देखें, यहाँ पे आसानी सम्यलों का जुड़ गया ना, यानि कि अलाम से हम लोग यहाँ पे क्या क्यें अब हम लोग क्या करेंगे तो जैसे माल लिजे अगर आप क्या क्यें equal to जैसे माल लिजे a6, b6, c6 इस तरह से करके निकाल रहे हैं तो थोड़ासा जादा हम लोग का समय लग रहा था लेकिन equal to sum करने के बाद क्या हुआ हम लोग का काफी कम समय लगा तो यह हम लोग एक तरीका है दोस्तों equal to sum का कैसे आप लोग इस्तमाल करिएगा और किसी संख्या को एक्सल में कैसे जोड़िएगा तो अगर आप सभी विडियो गर पसंद आया होगा चैनल कभी तक गर सस्क्राइब गर आप लोग नहीं किये होगे आप लोग चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लिजेगा आज के लिए बस इतना ही अब मिलेंगे कोई एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिं